नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। जी हाँ दोस्तों, आइए आज के आउटसोर्सिंग कच्चे कर्मचारी जुड़ी कुछ खबरों को जल्दी से जान लेते हैं, कहाँ से क्या खबर आई। तो सबसे पहली खबर देख लेते हैं दोस्तों, आज यहाँ पर अंबाला से जिले में रखे जाएंगे दो सौ दस चौकीदार। जी हाँ, ग्रामीण चौकीदारों की दोस्तों ये बात हो रही है। ग्रामीण चौकीदार के दो सौ दस पद खाली पड़े हैं अंबाला जिले के छः ब्लॉकों में। तो छः खंड है दोस्तों, इनमें जो पंचायतें हैं किसी में एक, किसी में दो, किसी में तीन, इस तरह से यहाँ पर जो है पद खाली पड़े हैं। इनको भरने की कवायद शुरू कर दी गई है विभाग की तरफ से। छब्बीस जनवरी तक जो भी जो ग्राम पंचायत है यहाँ पर ये दिए हुए हैं सभी ग्राम पंचायतों के नाम। जिस भी ग्राम पंचायत में अगर कोई भी कैंडिडेट जो है इसमें अप्लाई करना चाहता है तो दोस्तों अपना जो है एक जो एप्लीकेशन लिखकर अपने नायब तहसीलदार को अपने सभी डॉक्यूमेंट लगाकर जो भी शैक्षणिक योग्यता है इसमें बता रखी है, दसवीं पास होना चाहिए, पैंतालीस साल तक की उम्र होनी चाहिए, इक्कीस साल से छोटा नहीं होना चाहिए, शारीरिक रूप से स्वस्थ होना चाहिए। इस तरह की जो है जो इन्होंने योग्यता दे रखी है। बारह से छब्बीस जनवरी तक जो है अपना जो आवेदन दे सकता है तहसीलदार, नायब तहसीलदार कार्यालय में। ग्रामीण चौकीदार के दोस्तों ये पद है। बता दें आप लोगों को फिलहाल ग्यारह हज़ार रुपये इनको मानदेय दिया जा रहा है और साथ में जो है जो इनको अन्य सुविधाएं होती है जैसे बैटरी के लिए, वर्दी के लिए, साइकिल के लिए, डंडे के लिए, ठीक है, इस तरह के उनके लिए भी भत्ता इनको दिया जाता है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देख लीजिए खबर है यहाँ पर कैथल से, डीसी को कल ज्ञापन देंगे ग्रामीण ट्यूबवेल जलकर्मी। जी हाँ, ग्रामीण ट्यूबवेल जलकर्मी दोस्तों डीसी को ज्ञापन देने की प्लानिंग बना रहे हैं। बता दें आप लोगों को बारह जनवरी को उपयुक्त के माध्यम से दोस्तों महानिदेशक विकास एवं पंचायत विभाग चंडीगढ़ के नाम जो है दोस्तों ग्रामीण ट्यूबवेल ऑपरेटर जो जलकर्मी अपनी समस्याओं का ज्ञापन भेजेंगे। तो ग्रामीण ट्यूबवेल ऑपरेटर भी दोस्तों यहाँ पर अपनी मांगों को लेकर लामबंद हुए हैं, अपनी मांगों को डीसी तक पहुंचाने के लिए यहाँ पर जो है कोशिश कर रहे हैं। आगे देख लीजिए यहाँ पर जो है अंबाला से अपडेट है, बारह को स्वास्थ्य मंत्री के आवास पर प्रदर्शन करेंगे आशा वर्कर। बारह यानी कि कल दोस्तों जो आशा वर्कर प्रदर्शन करने जा रही हैं। लेकिन आज, आज करनाल में दोस्तों मिड डे मील कर्मचारी और जो कंप्यूटर टीचर हैं जो सरकारी स्कूलों में काम करें और लैब सहायक है वो भी प्रदर्शन करने जा रहे हैं करनाल में। तो कल यहाँ पर आशा वर्कर प्रदर्शन करते हुए नजर आएंगी। यहाँ पर बता दें आप लोगों को पिछले छः महीने से क्लियर न होने के जो इनका मानदेय है वो क्लियर न होने के विरोध में यहाँ पर जो है जिले की तमाम आशा वर्कर बारह जनवरी को स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज के निवास स्थान पर ये प्रदर्शन करेंगी। तो आज भी प्रदर्शन चल रहे हैं करनाल में जो होना है मिड डे मील कर्मचारियों का और कंप्यूटर टीचर का, लैब सहायक का। दूसरी तरफ कल यहाँ पर जो अनिल विज जी हैं स्वास्थ्य मंत्री, उनके आवास पर प्रदर्शन करेंगी आशा वर्कर। भाई जो है अपने पैसे को लेकर तो हर बार जो है बहुत सारे कर्मचारियों को संघर्ष करना पड़ता है। समस्या क्या होती है सबसे बड़ी यहाँ पर जब संघर्ष किया जाता है, प्रदर्शन जब किया जाता है कर्मचारियों द्वारा, तब तो इनको जो है आश्वासन देकर धरना समाप्त करवा दिया जाता है, लेकिन बाद में आश्वासन मात्र आश्वासन रह जाते हैं। ये भी बहुत बड़ी परेशानी है। आगे बढ़ते हैं, गोहाना से अपडेट देख लीजिए। कर्मचारी ने की है कौशल रोजगार निगम को भंग करने की मांग। जी हाँ, कौशल रोजगार निगम को भंग करने की मांग की गई है all Haryana power corporation worker union की मीटिंग में। तो दोस्तों all Haryana power corporation worker union के कर्मचारियों की यहाँ पर बैठक हुई है और बैठक में इन्होंने यहाँ पर कौशल रोजगार निगम को भंग करने और कर्मचारियों की समस्याओं का समाधान करने, निजीकरण पर रोक लगाने, पक्की भर्ती करने जैसी मांगों को लेकर आवाज़ उठाई है। तो यहाँ पर all Haryana power corporation worker union के सदस्य मीटिंग करते हुए आप लोग देख पा रहे हैं। यमुनानगर से देख लेते हैं। मांगों को लेकर निगम कर्मचारियों ने की है नारेबाजी। कर्मचारी बोले, झूठे वादे करता है स्थानीय प्रशासन। जी हाँ, झूठे वादे करने का आरोप लगा रहे हैं कर्मचारी। बता दें, समान काम समान वेतन के एरियर का भुगतान करने की मांग को लेकर नगरपालिका कर्मचारी संघ के बैनर तले कर्मचारी दोस्तों यहाँ पर जोन जगाधरी में बुधवार को भी धरने पर बैठे रहे और जो है सरकार के खिलाफ नारेबाजी की है। तो कर्मचारियों के साथ सबसे बड़ी समस्या यही होती है कि उनको आश्वासन दे दिया जाता है, लेकिन अधिकारी बाद में ध्यान नहीं देते और जो कर्मचारी हैं वो कर्म जो अधिकारियों का उनका मुंह ताकते रह जाते हैं कब इनकी समस्याओं का समाधान होगा, लेकिन वो के अपने कामों में व्यस्त रहते हैं और कर्मचारियों की मांगों पर ध्यान नहीं दिया जाता है। इन्होंने यहाँ पर बताया कि समान काम समान वेतन का एरियर का भुगतान करवाने, ठेकेदारी प्रथा बंद करवाने, बेगार प्रथा बंद करवाने जैसी मांगों को लेकर भी ये प्रदर्शन कर रहे हैं यमुनानगर में। पंचकुला से अपडेट है, यूनियन कर्मचारियों ने समय पर वेतन देने की मांग की है। जी हाँ, हरियाणा पीडब्ल्यूडी कर्मचारी संघ संबंधित भारतीय मजदूर संघ की मासिक मीटिंग दोस्तों यहाँ पर हुई है बुधवार को और इन्होंने यहाँ पर मांग की है कि समय पर इनको वेतन दिया जाए। जी हाँ, समय पर वेतन देने की भी बहुत बड़ी समस्या रहती है कर्मचारियों के सामने। वैसे तो नियम कहता है कि सात तारीख से पहले सैलरी मिल जानी चाहिए, लेकिन बहुत जगह पर दोस्तों बहुत बार यही देखने में आता है कि सात तारीख तक तो बहुत कम दोस्तों सैलरी आती है। बहुत कभी-कभी ऐसा मौका आता है भी सात तारीख से पहले सैलरी डाल दी जाती है, लेकिन यहाँ पर दोस्तों कर्मचारी इसी समस्या के समाधान को लेकर आवाज़ उठा रहे हैं। बताया गया है वेतन पाँच जनवरी को कौशल वाली सैलरी मिलने पर प्रदेश सरकार व जन स्वास्थ्य विभाग के एक्सियन का आभार व्यक्त किया था पहले, लेकिन यूनियन दोस्तों जैसा कि पता है वही एक बार आ जाती है, दो बार आ जाती है, लेकिन हर बार समय पर सैलरी नहीं आती है, तो जिससे कर्मचारी यहाँ पर नाराज़ हैं और चाहते हैं कि इनकी मांगों को, को जो है लगातार मॉनिटर किया जाए, उनका लगातार समाधान किया जाए। चंडीगढ़ से अपडेट है, सफाई कर्मचारियों का मुद्दा आयोग के अध्यक्ष एम वेंकटेश के सामने उठाया। जी हाँ, यहाँ पर बता दें आप लोगों को सफाई कर्मचारियों को आ रही दिक्कतों के समाधान के लिए ओम प्रकाश सैनी ने दोस्तों जो है सफाई कर्मचारी आयोग के अध्यक्ष से यहाँ पर मिले हैं और जो है अफसर किस तरह से अपनी मनमानी करते हैं और कर्मचारियों को परेशान करते हैं, उनकी मांगों पर ध्यान नहीं देते हैं, ये सारा का सारा मुद्दा उठाया है। इन्होंने बताया है भाई जो कर्मचारी है उसकी मृत्यु होने पर आश्रितों को सरकारी नौकरी देने का प्रावधान होना चाहिए, जबकि सरकार है कॉन्ट्रैक्ट पर जो है कर्मचारी को उनके परिवार के सदस्य को नौकरी देकर अपना काम पल्ला जो है झाड़ लेती है। इसके अलावा उन्नीस सौ सतासी के बाद कोई भी भर्ती न होने का मुद्दा भी जो है अध्यक्ष जी के सामने उठाया गया। डेली वेज कर्मचारियों को पक्का नहीं किया जा रहा है। चंडीगढ़ में पाँच सौ चालीस सफाई कर्मचारियों की भर्ती का प्रावधान था। पिछले कुछ वर्षों में पदों को भरने के लिए विज्ञापन भी छापा, लेकिन उस भर्ती को भी कचरे के डिब्बे में डाल दिया गया। यानी कि जो है अध्यक्ष जी के सामने जो समस्याएं हैं वो रखी गई हैं और अध्यक्ष जी ने बताया है कि फरवरी महीने में ये दोबारा से दौरा करेंगे तो अधिकारियों के साथ मीटिंग में सभी समस्याओं का समाधान करवाने का प्रयास करेंगे। तो यहाँ पर जो है सफाई कर्मचारी आयोग के अध्यक्ष पहुंचे हुए थे चंडीगढ़ में। आगे देख लेते हैं कुछ अन्य खबरों को। चंडीगढ़ से ही अपडेट है, केंद्र ने दी है राहत, दो नहीं अब लगातार पाँच साल खाली रहने पर ही जो है ख़त्म मानी जाएगी रेगुलर पोस्ट। जी हाँ, एक रूल है दोस्तों यहाँ पर अगर चंडीगढ़ में अगर कोई भी पोस्ट है दो साल तक अगर वो खाली रहती है, उस पर कोई कर्मचारी भर्ती नहीं होता, पक्का कर्मचारी, तो उस पोस्ट को खाली एक तरह से ख़त्म कर दिया जाता है। तो अब इस रूल में दोस्तों जो है राहत दे दी गई है। इससे पहले बता दें दो साल के नियम की वजह से चंडीगढ़ में करीब दो हज़ार पद खत्म हुए थे। जी हाँ, दो हज़ार पद जो खत्म हो चुके थे भाई, अब उन पर किसी प्रकार की भर्ती नहीं होगी। कॉन्ट्रैक्ट या आउटसोर्स पर भरे गए सैंक्शन पोस्ट, तो जो सैंक्शन पोस्ट थी उन पर कॉन्ट्रैक्ट पर जो है आउटसोर्स पर कर्मचारी को लगाया जा रहा था। तो अब यहाँ पर जो है परेशानी को देखते हुए अब ये नियम बना दिया गया है कि अब दो साल में नहीं पाँच साल तक अगर पोस्ट खाली पड़ी है तो भी जो है उसको ख़त्म नहीं माना जाएगा। पाँच साल तक अगर उस पर कोई कर्मचारी आ जाता है तो उसको भर दिया जाएगा और पाँच साल तक नहीं आता है तो पोस्ट खाली मानी जाएगी। करनाल से अपडेट है, रोहतक रैली में कर्मचारी जो है लेंगे हिस्सा। जी हाँ, करनाल में जैसा कि आप लोगों को पता है भाई अलग अलग जगह से अब इस तरह की जो है अपडेट आप लोगों को देखने को मिलेगी। हरियाणा गवर्नमेंट पीडब्ल्यूडी मैकेनिकल वर्कर यूनियन की बैठक दोस्तों करण गेट स्थित यूनियन कार्यालय में हुई है। तो चार फरवरी को जो बड़ी रैली होने जा रही है करनाल में राज्य स्तर की, उसके दोस्तों तैयारियां चल रही हैं और आप लोगों को इस तरह की खबर चार फरवरी तक देखने को लगातार मिलेंगी। कर्मचारी अपनी तैयारियों में लगे हुए हैं। चरखी दादरी से अपडेट है, मांगों पर सहमति के बाद एसडीओ के खिलाफ कर्मचारियों का धरना खत्म। जी हाँ, बिजली निगम परिसर में ज्वाइंट एक्शन कमेटी द्वारा निगम के एसडीओ के खिलाफ दिया जा रहा धरना बुधवार दोपहर को समाप्त कर दिया गया। एसडीओ द्वारा कर्मचारियों की मांगों पर सहमति जताने के बाद धरने को समाप्त कर दिया गया है। तो कर्मचारी यहाँ पर नाराज थे अपने अधिकारियों के तानाशाही रवैये से। अब सहमति बन गई है बातों पर, तो अच्छी बात कह सकते हैं। तो दोस्तों ये थी सारी की सारी आज की आउटसोर्सिंग कच्चे कर्मचारी जुड़ी खबरें। अगर आप भी चाहते हैं हरियाणा में एजुकेशन से रिलेटेड कच्चे कर्मचारी जुड़ी खबरें समय पर पाना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you very much.